हेलो फ्रेंड्स, चलिए आज बात करते हैं Bharat aur Pakistan ke bich batware को लेकर। Bharat aur Pakistan ke bich विवाद तो हमेशा सुनने को मिलते हैं, लेकिन आज उनका batwara कब हुआ बात करते हैं। Bharat aur Pakistan ke bich batwara हुए 74 साल हो गए, लेकिन आप जानते हैं इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, कहाँ से batware के vichar की neev padi, kisko eska vichar aaya। चलिए समझते हैं Bharat aur Pakistan के batware की पूरी कहानी के बारे में। बात है सन अठारह सौ अट्ठावन की, जब Bharat में पूरी तरह से British shasan lagu ho चुका था। तब अठारह सौ पचासी में Aajadi ki mag के लिए bharatiya rastriya congress की sthapna हुई और 1905 में जाकर Muslim hito ke name पर aal India Muslim leeg की sthapna हुई। उसके बाद सन 1920 में महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत की और 1933 में कैम्ब्रिज के छात्र रहमतुल्लाह चौधरी ने, कौन? कैम्ब्रिज के छात्र रहमतुल्लाह चौधरी ने pahali bar pakistan ka name liya या सुझाया बोल सकते हैं। और 1940 में मोहम्मद अली जिन्ना ने pahali bar Muslim mulk की mang की। उसके बाद 1946 के कैबिनेट मिशन प्लान में Hindu और मुस्लिमों को एक साथ रहने का प्रस्ताव दिया गया, लेकिन अगस्त 1946 में Bangal में ज़बरदस्त सांप्रदायिक tanav फैला और 5000 लोग मारे गए। तब जून 1947 में तत्कालीन गवर्नर lord Mountbatten के विभाजन प्रस्ताव को जिन्ना और कांग्रेस ने मंजूरी दी। इसी साल जुलाई में British पार्लियामेंट ने इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट पास हुआ। इसके बाद 14 और 15 अगस्त को Bharat दो हिस्सों में विभाजित हो गया और Bharat से अलग होकर pakistan को pahali bar अस्तित्व में आया और साल 1950 में हमारे देश को भारतीय गणराज्य का नाम मिला, जबकि साल 1956 में pakistan dharm के आधार पर बनने वाला पहला मुल्क बना। बस आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय Bharat.